नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। कोई कितना भी उधार मांगे, सावन के महीने में यह चार चीज किसी को ना दें, भोलेनाथ छोड़ देते हैं साथ। दोस्तों, सावन के महीने का हर एक दिन बहुत शुभ और मंगलकारी माना जाता है। सावन का हर एक दिन उतना ही पवित्र माना जाता है जितना कि पवित्र गंगा जल। सावन का महीना भगवान भोलेनाथ की शक्ति का महीना माना जाता है और सावन महीने में जितना ज़्यादा हो सके सारे कामों को त्याग कर अगर कोई भक्त विशेष तौर पे भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न कर ले या करने में लग जाता है तो उसकी कुंडली में वारे न्यारे हो जाते हैं। साक्षात भगवान भोलेनाथ उसके जीवन में प्रवेश कर जाते हैं और भोलेनाथ का उसके घर में आगमन हो जाता है। इसी वजह से सावन विशेष तौर पर महत्व रखता है। दोस्तों, इसी तरह से पावन के बा-, ए, सावन के बारे में बताया जाता है कि जिस प्रकार आप अच्छे कार्य करने के लिए भोलेनाथ को प्रसन्न कर सकते हैं, तो वहीं दूसरी चीज़ कि सावन के महीने में कुछ चीज़ें करने के बारे में कतई मना किया जाता है। इन चीज़ों को अगर आप सावन के महीने में पालन करते हैं तो परिवार में खुशियां रहती है, अन्यथा आपको दुख की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि कोई कितना भी ज़रूरी क्यों ना हो जाए, कोई भी आपसे इन चीज़ों को उधार मांगे तो सावन के महीने में भूल कर भी चार चीज़ें किसी को ना दें, अन्यथा आपके परिवार में कंगाली आ जाएगी या फिर कंगाली की चपेट में आ जाएंगे, कंगाली देखने को मिलेगी। महादेव आपके घर का त्याग कर सकते हैं, वो रुष्ट हो जाएंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप भगवान शिव से प्यार करते हैं अगर, तो सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें ओम नमः शिवाय। सावन की हार्दिक शुभकामनाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। दोस्तों, आज के समय में उधार देना या लेना हर व्यक्ति के जीवन में जरूरी सा हो जाता है। कोई किसी को उधार देता है तो इस बात के लिए कि उन्हें उनके जीवन में अच्छी चीज़ें वापस प्राप्त हो सके, तो इसकी वजह से वो उधार दे देते हैं। तो कुछ व्यक्ति सामाजिक सरोकार निभाने के लिए उधार देते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं सावन के महीने में अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके जीवन में कंगाली विद्यमान हो जाती है। कम से कम सावन के महीने में तो ऐसा ना करें। दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले चीज़ की। सावन के महीने में सबसे पहली चीज़ तो ये है कि भोलेनाथ से जुड़ी किसी भी प्रकार की कोई चीज़ आप किसी को भी कोई उधार यानी कि ना दें। जैसे कि भोलेनाथ से जुड़ा किसी भी प्रकार का फल, भोलेनाथ से जुड़ा किसी भी प्रकार का वस्त्र, भोलेनाथ से जुड़ी पूजा की सामग्री आप भूलकर भी किसी को उधार या दान के तौर पर आप ना दें, क्योंकि माना जाता है कि अगर आप इस प्रकार की सामग्री दूसरे व्यक्ति को दे देते हैं तो आपके घर से भोलेनाथ दूसरों के घर चले जाते हैं, हो जाते हैं आप पर क्रोधित।
और आपको वो नहीं प्राप्त हो पाते। भगवान भोलेनाथ छोड़ देते हैं आपका साथ। जो भोलेनाथ आपके लिए करने जा वाले हैं तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। दोस्तों, इसी तरह से सावन का महीना धन प्राप्ति का महीना माना जाता है। भोलेनाथ यानी कि आपके घर के अंदर साक्षात आगमन करने के लिए आते हैं तो इस बात का आपको ध्यान ज़रूर रखना चाहिए कि सावन के महीने में भूल कर भी कोई व्यक्ति आपसे धन उधार मांगने के लिए आता है तो आपको उसे उधार पैसा नहीं देना चाहिए और सावन में आप किसी भी अन्य व्यक्ति से उधार भी नहीं लेना चाहिए। रुपया पैसा न दे वरना माता लक्ष्मी जी भी रुष्ट हो जाती हैं और भोलेनाथ भी आपका साथ छोड़ देते हैं। ऐसी मान्यता कि सावन के महीने में आप उधार देते हैं या लेते हैं तो धन कभी भी लौटकर नहीं आता, बल्कि इस समय धन देने वाला और लेने वाला दोनों कर्ज में डूब जाते हैं। दोस्तों, सावन का महीना भगवान भोलेनाथ को दूध अभिषेक करने का, भगवान भोलेनाथ को दही अभिषेक करने का भी महीना माना जाता है। इसलिए तीसरी बात का आपको ध्यान रखना है कि सावन के महीने में सफ़ेद चढ़ाई जाती है सफ़ेद चीज़ें। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि सावन के महीने में अगर भोलेनाथ को चढ़ाने के अलावा कोई व्यक्ति सुबह सुबह के समय आपसे दूध, दही, छाछ या फिर संध्या काल के समय ये उधार मांगने के लिए आता है तो सावन के महीने में ऐसे अगर कोई मांगने आ जाए तो आपको भूलकर भी किसी अन्य व्यक्ति को ये तीसरी चीज़ नहीं देनी चाहिए। अगर आप भोलेनाथ को चढ़ाने के अलावा ऐसा कार्य करते हैं तो मान लीजिए आपके घर की लक्ष्मी दूसरों के घर चली जाती है और साक्षात भोलेनाथ क्रोध का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, सावन के महीने में भूलकर भी किसी को भी गिफ्ट के तौर पर, उधार के तौर पर आपको, यानी कि चौथी चीज़ यह है कि सावन के महीने में किसी को भी भूलकर भी आप अपनी पहनने वाली घड़ी या बाज़ार से कोई नई घड़ी खरीदकर आपको नहीं देना चाहिए। भूल कर भी आपको ये चौथी चीज़ ना दें। सावन के महीने में अगर आप अपने घर की कलाई की घड़ी या फिर कोई नई खरीद कर आप गिफ्ट में देते हैं तो इससे आपके घर की जो खुशहाल जीवन है वो दूसरों के घर चली जाती है। भोलेनाथ आपको कंगाल बना देते हैं और क्रोध का सामना आपको करना पड़ता है। दोस्तों, इसी तरह से आप सावन के महीने में रुद्राक्ष अपने घर की किसी को ना दें। रुद्राक्ष जो भोलेनाथ की सबसे प्रिय सामग्री वस्तु है, भोलेनाथ की यह प्रिय चीज़ आप किसी को ना दें। साथ ही साथ सावन के महीने में आप भोलेनाथ से जुड़ी यानी कि त्रिशूल अगर आपने घर लेकर आए हैं तो उसे भी ना दें। और भोलेनाथ से जुड़ी हुई कोई भी चीज़ या फिर आप अपने पूजा स्थान की कोई भी चीज़ ना दें। साथ ही साथ ध्यान रखें अपने घर की आप कोई भी चीज़ यानी कि ना दें, जैसे कि झाड़ू। झाड़ू भी सावन के महीने में आपको किसी को भी नहीं देना है। अगर आप झाड़ू को भी दे देते हैं तो भोलेनाथ छोड़ देते हैं साथ और आप कंगाली की चपेट में आ जाते हैं और घर की जो सुख समृद्धि है वो दूसरों के घर में चली जाती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि कोई कितना भी उधार मांगे सावन के महीने में, यह चीज़ें आप किसी को ना दें, नहीं तो भोलेनाथ छोड़ देते हैं साथ।
दोस्तों, आप अपने घर में जैसे कि मान लीजिए सुबह सुबह कोई चीज़ मांगने आ जाए, पैसे वगैरह मांगने आ जाए या फिर कोई तस्वीर वगैरह मांगने आ जाए, शंख वगैरह मांगने आ जाए, तो आपको किसी को भी उधार में नहीं देना है, नहीं तो इससे भोलेनाथ की कृपा आप पर नहीं बरसेगी। लक्ष्मी भी आपके घर का रास्ता भूल जाएगी और आपके घर से खुशहाल जीवन न, यानी कि नरक जैसा बन जाएगा। दोस्तों, अगर आपके घर से कोई दूध मांगने आ जाए या फिर कोई सफ़ेद चीज़ें जैसे कि शक्कर मिश्री भी मांगने आ जाए तो आपको भूल कर भी किसी को नहीं देना है। अगर ऐसा करते हैं तो निश्चित तौर पे आपके घर से यानी कि खुशहाल जीवन चला जाता है और भोलेनाथ रूठ जाते हैं। सावन का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है। भोलेनाथ को प्रसन्न करने का ये महीना होता है। भोलेनाथ को सावन के महीने में बेलपत्र, धतूरा, भांग जरूर चढ़ाएं। साथ ही साथ आप उन्हें सफ़ेद पुष्प चढ़ाएं, एक लोटा जल जरूर चढ़ाएं। भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए दूध का अभिषेक करें। दोस्तों, विशेष तौर पर सफ़ेद चीज़ें चढ़ाई जाती है, इसलिए भोलेनाथ से जुड़ी कोई भी चीज़ किसी को उधार मना दें, वरना भोलेनाथ के क्रोध का सामना करना पड़ेगा। भोलेनाथ आपके घर से चले जाते हैं और आप कंगाली के चपेट में आ जाते हैं, खुशहाल जीवन आपका बेकार हो जाता है। इसलिए दोस्तों, विशेष तौर पर आप इस बात पर ध्यान दें कि इस बार सावन के महीने पर आपको किसी को भी उधार नहीं देना है। ये चीज़ें कोई कितना भी मांगे आपको किसी को भी नहीं देना है। इस बात का आपको विशेष तौर पर ध्यान देना है। और दोस्तों, एक बात और, महादेव को प्रसन्न करने के लिए कमेंट में ज़रूर लिखें हर हर महादेव। साथ ही वीडियो को एक लाइक तो बनता है महादेव के लिए। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।